हुआ है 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 चीमी क्लास दे बेरे विदा थी हूं तो ड्रम टू दी त्यारी वास्ते तो ड्राद आध्यारा द्यारा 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 ब्यास्ट ग्यारा पॉइंट इक तक तीचा कोशन करने जा रहे है इस तो पहरा दो कोशन दी वीडियो तो अनु मिल चुकी होएगी त्यारा सुनना है कि हेट लिखे अनुपाता नु सरल करो सेम ही कोशन है जिमे केपा फरस्त सेकेंड कोशन किता जिखा अनुपाता नु सरल तम रूप बिच सेम इसे तरह ही अनुपाता नु सरल रूप करना है सिंप्लिफाई करना है उन्तियाना देखो पहले कोशन चे लिखे है दो साल चौदा महीने तो उनु मैं समझाया सी गा कि जदों भी अनुपात इत्ते हुने ने तो यूनिट सेम होनी चाहिए दिया है इत्ते लिखे दो साल चौदा महीन महिने तुसी ज़्याद दोन्या नू साल मना लो ज़्याद दोन्य महिने मना लो मैं तो न एक और गल्द से सी कि हमेशा वड़ी रकम नू छोटा बनाओ मतलग साल बड़ा हुनता है जा महिना रसो साल बड़ा हुनता है है ना उन्स साल एक साल विच किन्ने महिने हुन देने बेटा जी एक साल विच बारा महीने हों देने इस करके आसी उस साल महीने विच बदल लिया थल्ले 14 ना विकी हो गया महीने उन्हें इकलते आं रखो जदो भी दो अनुपाद दे हों तो नदी उपर दी थे थल्ले यूनिट सेम होने चाहिए दिया जदो सेम हो गई फिर ही त उसी कटिंग कर सकते हों उन्दे को दो दे पड़े थे दो अन्दा है एक थे ते चोदा अन्दा है साथ ते एधा मतलब तोड़ा अनुपाद करना आ गया बारा अनुपाद साथ आई कल समझ इसे तरह इंग्लिश मेंड़े बच्चे लिखनगे दो नाल सेगा एयर 14 मंथ 2 इंटो 12 मंथ 14 भी मंथ होगे न सेम ते फिर हूं तुसे 2 नल 14 नो कट करूंगे ते त्वाटा भी अंसर आ जाएगा 12 रेशो 7 आंसर उमीद है पहला पाग समझाया होगा दुझे पाग बल चल दें जिखो वटा हूं 28 मिनट ते दो कैंटे मैं उपर 28 मिनट लेख लिया थले 2 कैंटे इंग्लिश मेंड़े बचले 28 मिनट उपर ते तो आर्ज निचे उन तुसी यह देखना कि कांटा वड़ा हूंता है या मिनट कैंटे वड़े हूं देने एंपर वी मिनट थले वी मिनट उन कटिंग हो सकती है कटिंग करेंदा सब तो सोखा तरीकात अनुम्हें देस्ट भी सिखा कि पेला उपर अठाई है थल्ले दू है दो दे पाड़े ते अठाई का दो आंदा होएगा देखो दो नाल कटिंग किती दो एकम दो दो एकम दो दो चोके अठा चौदा ते आया ते साथा अंसर आगया 14 बटा 60 आधे उपर विजिस्ता है थले विजिस्ता है अर्जे विजिस्ता है न ते फी दोन आल बाग है टी उपर आ गया थले आ गया 3 ऊपर आ गया 7 ता अनुपाद हो गया 7 अनुपाद 30 तो अड़ा आउंसर बेल्कछ इसे तरह रहीं 28 दिनाल मिनिट लग गए ते टू इंटू 60 देनाल फेर मिनिट लग जाएगा क्योंकि वन आवर इस इकोज टू 60 मिनिट है उन तो अनु इस तरी के नल समझाया गया सिगा कि उसी जदो विज्जेस्थ संख्या पर यह होगी अद्धा करना होंदा है तो उसी इस तरह भी कर सकते हो ऊपर मिनिट कर देओं और वी रकम भीड करकरके Čक सौ बैंना हो गया थक के की पता किता कि तो टा अनूपाथ आ गया जी सत अनूपाथ ती उमीद है तो अनूपना दुज्चा पाग भी समझ आया हुएगा थी जे पाग बल चलते हैं पाक चिप एक सो पची मिली लीटर है तो न आप पता है कि एक लीटर हो बेदे हैं था कि इया से लिख लेयाuds उपर भी मेलीलिटर बन गया थले भी मेली लेटर बन गया एसका केसाथ आंसर है एक सो पच्ची थले करें 2000 एक सो पच्ची थले दो हजार वल्लाइनुशंnam ।दुस ठोड़ा यह इस कल्ट याद रख्षियाओ कि उन एक सो पच्ची दे पढ़ेते साथ पांच जीरो कदो आएगा ये ते आना देखना है छेटे जीरो पांच जीते साथ पांच जीते साथ पांच खतम साथ आंसर के ना आ गया सोला एदा मतलब एक सो पच्ची दे पाड़ेते दो होजार आंदा है एक सो पच्ची एकम एक सो पच्ची एक सो पच्ची सोला दो हजार ते साथ आनुपाद आ गया एक अनुपाद सोला आई गाल समझ एक सो पच्ची दे पाड़ेते एक सो पच्ची एकम एक सो पच्ची एक सो पच्चीनु सोला ना गुणा कर यह दा दो हजार आंदा है यह दा मतर साथ अनुपाद आ गया एक अनुपाद सोला आंसर तेन पार्ट कंप्लीट हो चुके ने चौते पार्ट वल चार मेटर वी सेंटीमेटर ते असी सेंटीमेटर यह तो बहुत ही सुख़ा हो गया बटा क्योंकि चार मेटर वी सेंटीमेटर नो पस सिद्धा ही चार सो वी सेंटीमेटर लेख सकते हैं बटा असी सेंटीमेटर ते तो गया 400 V बटा असी जीरो जीरो कटे गई ते ए हो गया साथे कुल बताली बटा आठ उनों उपर विजेस्थ धले विजेस्थ एदा मतलब कटिंग पॉसिबल अद्दा अद्दा करी जाए ते बताली दा अद्दा हुंदा है 21 ते अठा अद्दा हुंदा है 4 ते हो ए साथा अंसर आगया 21 अनुपात 4 से मिशे ते के नाली ऐसे इंग्लिश मिन वाले बच्चे ले लिखांगे 400 V सैंटीमेटर बटासी सैंटीमेटर जीरो जीरो कटे गई इस अठीकूल आगया 22 बटा अठ दो दे पाड़े थे अद्दा गिता बताली दा अद्दा इक्की ते अठा दा चार ते साथा अंसर आगया 21 अनुपात 4 चार बाट कंप्लीट होगे ने पंजवे पाड़ नों देखो तेन दर्जन बारा वस्तवाँ ते सारे नों पता है कि एक दर्जन चो बारा वस्तवाँ वी हों दियाने जागा पड़ा तेन दर्जन उपड बारा वस्तवाँ थल्ले 3 डेजन 12 पीसिस हुन एक दर्जन दे विच 12 वस्तुवा हुन दिया ने इसका के टेन गुणा 12 वस्तुवा हो गई यह उपर भी थले भी 12 वस्तुवा ते 12 नल 12 सिद्धा इकाट गया ते बचेा की उपर 10 थले 1 आंसर आगया 10 अनुपाद इक इदर भी दे बारा दे बारा कटे गए तिन अनुपात एक तो अटा किया आँगया आंसर तेस तरह साथ ने चार पार्ट तीजे कोशन दे कंप्रीट हो चुके ने पांच पार्ट सो रही एफ पंजबा पार्ट सीगा ते उन अपाच चौथे कोशन बढ़ चल देया चौथा कोशन देखो हेट दित्ते हरेक अनुपात दे दो तुल अनुपात पता करो तुल अनुपात मतलब इक्विवेलेंट रेशोस होन किद्दा लिखनी है त्याना लिखियो बहुत ही सोका कोशन है तो उसी पहला अपना कोशन लिख लएना तो अडिकल कोशन की दिता आगया चार बटा एक इद्धे तुल अनुपात पता अनुपात पता करना देखो पहाडा लिखना है बस उपर थल्ले दो ना उना कर देओ चार एकम चार चार दुनी आट दो ना उना उना गिति उपर धल्ले डो ना उन अठ अनुपात दुछा उना उना अनुपात आया बारा अनुपात तिन आइगाल समज्च इस तर्बा दुझे पाकनों देखते है तेन अनुपात पांज नूल अप्पा लिखना सीगा उपर वाले नूवी दो नाल गुणा थल्ले वाले नूवी दो नाल गुणा तेन दूनी छे पंजू दूनी तास लागरी समझ उपर वाले नूवी तेन नाल गुणा थल्ले वाले नूवी तेन नाल गुणा एट वाटा अंसर आगया 32 सोखेट अंगान तीज्जे बाग बल चल देया पंज अनुपात बारा गलू से तरीके नल ये कोशन नो हल करांगे उपर वाले नो दो नल गुना करो पंजू दूनी 10 थले वाले नो भी दूना गुना गिरा बारा दूनी चौवी उपर वाले नो ते नल किता पंजू दिये पंदरा बारो दिया च्छती तोड़े दू तूल अनुपात निकल गएने 10 अनुपात चौवी ते पंदरा अनुपात च्छती इस तरह तुसी दूनी बहुत सारे तूल अनुपात पता का साग देओ चानल कर लेओ पर्थले गुना पंजू नाल छे इनाल इस तरह तोड़े तुल अनुपात ही निकल दे रहनेगे ते इस तरह तोड़े तीजा पार्ट भी कप्लीट हो चुका है चोथे कोशन था उमीद है समझ आया हुएगा पाज़े में कोशन मचल देया छेकर वीडियो वदिया लगी हो वेज तो मेरे अपड़ाया समझ आ रहे हो वेजरूर लाइक करना है जरूर कमेंट कर रहे हो कि समझ आ रहे है कि नहीं ते नाली नाल मेरे चैनल नो बेटा सब्सक्राइब करना ना पुले हो ते इस वीडियो नो वद तो वद अपने फ्रेंड जेनल शेयर करें बेटा